ना, अदर कास्ट से भी प्यार करोगे ना, तब भी तुम अगर तुम सेल्फ स्टडी नहीं करोगे, यकीन मानो मैं कोरे कागज पर लिख के दे सकता हूँ तुम्हारा कहीं भी सिलेक्शन नहीं होगा, बिल्कुल। अगर तुम्हें पता है कि तुम्हारा एग्जाम कब है तो यकीन मानो उस एग्जाम को क्वालिफाई करने और उसमें एक अच्छी रैंक लाने में तुम्हारे टेन परसेंट चांस इंक्रीमेंट हो जाते हैं। क्योंकि जब तुम्हें पता होगा कि तुम्हारा एग्जाम कब है तब तुम बेहतर स्टडी प्लान बना पाओगे, तब तुम्हें पता होगा कि आखिरकार तुम्हें अपना सिलेबस कब खत्म करना है, तब तुम्हें पता होगा कि तुम्हें कितना टाइम रिवीजन के लिए देना है और कितने मॉक टेस्ट देने हैं और कब देने हैं। और अगर तुम्हें नहीं पता है कि तुम्हारा एग्जाम कब है तो यकीन मानो तुम पूरे साल परेशान होते रहोगे, पूरे पढ़ाई करते टाइम परेशान होते रहोगे कि आखिरकार किस तरीके से तुम्हें प्लान बनाना है। देखो, जैसे हम लोग कहीं भी जाते हैं तो हमारे पास दो चीज़ कंफर्म होती हैं कि हमें कहाँ जाना है और कितने बजे पहुँचना है, मतलब टाइमिंग और प्लेस दोनों फिक्स होती हैं। इसी तरीके से किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तुम प्रिपरेशन कर रहे हो तो दो बात हमेशा कंफर्म होनी चाहिए कि आपका एग्जाम का टाइम क्या है और आपको कितनी रैंक लानी है। मैंने जितने भी टॉपर, जितने भी इंटरव्यू देखे, हज़ार से ऊपर जितने भी इंटरव्यू देखे हैं, उसमें एक बात मैंने कॉमन देखी ज़्यादातर कि उनको पता होता था कि उनकी रैंक कितने के अंडर आने वाली है। तो तुम्हारे दिमाग में एक बात बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि तुम्हें रैंक कितनी लानी है, कितने के अंडर लानी है, तुम्हें पाँच सौ के अंदर लानी है, पाँच हज़ार के अंदर लानी है कि पचास हज़ार के अंदर रैंक लानी है। जब तक तुम ये दो बात कंफर्म नहीं करोगे तब तक तुम्हारी प्रिपरेशन एक राइट पाथ में नहीं जाएगी। जहां भी तुम पढ़ाई करते हो वहां दो चीज़ आज ही लिख लेना कि तुम्हारा एग्ज़ाम कब है, तुम्हें अपना सिलेबस कब ख़त्म करना है, तुम्हें कितना टाइम रिवीजन में देना है और कितना टाइम तुम्हें मॉक टेस्ट में देना हो, कितने मॉक टेस्ट देने हैं और तुम्हें कितने के अंदर रैंक चाहिए है। अब तुमने लिख लिया कि टाइम और रैंक, एक उसके अलावा ही बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसका नाम है C W G, Commonwealth game. जैसे कॉमनवेल्थ गेम में तुम्हें अगर गोल्ड लाना है, अगर तुम्हें कोई मेडल लाना है तो उसके लिए पूरी प्लानिंग की जाती है, पूरी मेहनत की जाती है। इसी तरीके से अगर तुम्हें किसी कंपटीशन एग्जाम में अपनी अच्छी रैंक लानी है तो तीन फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। सी, कि तुम्हारे पास उस लेवल का कंटेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम आईआईटी एडवांस और jee Mains की तैयारी कर रहे हो, तुम्हारे पास बहुत रद्दी क्वालिटी का कंटेंट है कि तुम उसमें कितनी भी मेहनत कर लोगे लेकिन तुम्हें अपना वो गोल अचीव नहीं होगा। देखो, फिर बात करते हैं वर्क। मान लेते हैं कि तुमने सबसे बेस्ट कंटेंट ले लिया है, सबसे इफेक्टिव कंटेंट ले लिया है, उसमें से सौ में से पचास लोगों का उसमें से सिलेक्शन हुआ है और मतलब बेस्ट कोचिंग के तुम्हारे पास कंटेंट है कोटा का।
लेकिन फिर भी अगर तुम मेहनत नहीं कर रहे हो, तुम सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हो, तो यकीन मानो तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा। जो सुनने मिलता है ना कि यार ये इतनी अच्छी कोचिंग में पढ़ता था कोटा में, फिर भी इसका सिलेक्शन नहीं हुआ, ये रोज़ कोचिंग अटेंड करता था, रोज़ क्लास में जाता था, रोज़ जाता था, लेकिन फिर भी सिलेक्शन नहीं हुआ, वो होता सेल्फ स्टडी। क्योंकि पढ़ा तो हर कोई रहा है, उसी टीचर से सब लोग पढ़ रहे हैं, हजारों बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन जो डिफरेंस लाता वो लाता सेल्फ स्टडी। अगर तुम सेल्फ स्टडी नहीं करोगे तो यकीन मानो मैं कोरे कागज पे लिख के दे सकता हूँ तुम्हारा कहीं भी सिलेक्शन नहीं होगा। बिल्कुल सच बात है, सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। अगर तुम आठ या नौ घंटे पढ़ते हो तो यकीन मानो तुम्हारा सिलेक्शन ईजिली हो जाएगा। अब हम कहते हैं कि तुम्हारे पास कंटेंट भी बेस्ट है और तुम बहुत सिंसियर हो, मेहनत कर रहे हो, तुम्हें अपने माँ बाप के सपने पूरे करने हो, जो बचपन से सपना देखा है वो बिल्कुल फुलफिल करना है। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है जिसमें जो मेहनती बच्चे पीछे रह जाते हैं, क्योंकि देखो जो मेहनती बच्चे होते हैं वो सारी कोशिश कर लेते हैं, लेकिन एक चीज़ की कमी रह जाती है, वो होती है गाइडेंस की। देखो गाइडेंस इंपॉर्टेंट है लेकिन मिलती बहुत मुश्किल से है, क्योंकि तुमने जिसका पेड कोर्स खरीदा होगा, जिससे तुम जुड़े हुए होगे, तो बेसिकली वो अपनी ही तारीफ करते रहते हैं। वो कहते हैं हमारा कंटेंट बेस्ट है, हमारा कंटेंट बेस्ट है, बाकी सबका बेकार है, ऐसा फलाना ढिकाना का। क्योंकि देखो अगर तुम कपड़े की दुकान पे कपड़ा खरीदने जाओगे तो देखो सबसे रद्दी क्वालिटी का भी कपड़ा होगा ना, तब भी वो कहता है भाई साहब ये सबसे बेस्ट कपड़ा है, सबसे बेस्ट कपड़ा है। इसी तरीके से तुम जिसके कस्टमर हो ना, वो अपना प्रोडक्ट सबसे बेस्ट बताएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुम उस पर ट्रस्ट ना करो, ट्रस्ट करो उस टीचर पे, लेकिन फिर भी चेक करते रहो कि तुम एक सही पाथ में जा रहे हो या नहीं जा रहे हो। क्योंकि किसी भी कोचिंग में दो प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, एक होते हैं रैंकर, एक होते हैं बैंकर। अब डिसाइड तुम करोगे कि रैंकर हो या बैंकर हो। अब यूट्यूब पे कई ऐसे यूट्यूबर हैं जो बताते हैं कि तुम ऐसे पढ़ाई करो, ऐसे पढ़ाई करो, कहते हैं कि ये हमारा कूपन यूज़ करो, ये हमारा कोड यूज़ करो, टेन परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट पाओ। ऐसे लोगों को मैं दलाल बोलता हूँ, क्योंकि बेसिकली पता क्या कर रहे हैं कि तुम उन, उनके पास आते हो और वो तुम्हें और कहीं भेज रहे हैं। ये सिर्फ दलाल का काम है। इन लोगों से बिल्कुल दूर रहना, क्योंकि ये ना कोई कंटेंट प्रोवाइड करा पा रहे हैं, ना कुछ बता पा रहे हैं, बस एक जगह की ऑडियंस दूसरी जगह भेज रहे हैं। अब तुम कहोगे कि भैया अब आपने इतना कंफ्यूज कर दिया है, अब हमें गाइडेंस कहाँ से मिलेगी? देखो गाइडेंस मिलने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि तुम्हारे जो स्कूल में या फिर तुम्हारी मोहल्ले में या फिर तुम्हारे रिश्तेदार में कोई तो ऐसा होगा जिसने jee Mains की तैयारी की हो या फिर jee Mains क्रैक किया हो। देखो अगर जो उस फील्ड में फेल भी हुआ है ना, अगर जिसका jee Mains क्लियर नहीं हुआ है, उससे भी तुम्हें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आधी प्रॉब्लम वो तुम्हारी दूर कर देगा, क्योंकि एक फेलियर को पता होता है कि वो फेलियर किस वजह से है, तो वो तुम्हें बताएगा कि तुम्हें क्या नहीं करना है। और अगर जिसको पता चलेगा कि क्या नहीं करना है, तो यकीन मानो वो बहुत अच्छे रास्ते पे जाता है। जैसे इस एज में तुम्हें अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होगा, जैसे लड़के को लड़की के साथ, लड़की को लड़के के साथ अट्रैक्शन होगा। और अगर तुम इसी चीज़ में फंस के रह गए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सब प्यार मोहब्बत बेकार है, सब खराब चीज़ है, लड़की खराब होती, लड़के खराब होते हैं, नहीं।
हर चीज़ का एक टाइम होता है, अगर तुम उस टाइम पे काम करोगे ना तो सब चीज़ अच्छी लगती है। अगर तुम गोल अचीव करने के बाद अदर कास्ट से भी अगर तुम शादी करोगे ना, अदर कास्ट से भी प्यार करोगे ना, तब भी तुम्हारे घर वाले मान जाएंगे, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। एक बात मैं तुम्हें बता दूं कि लड़का कभी मासूम नहीं होता है और कभी मजबूर नहीं होता है। जो वो करना चाहेगा ना वो करके मानता है। और लड़की कभी सीधी नहीं होती है। जो लड़के कहते हैं ना कि यार मेरी वाली सबसे अलग है, बेटा जिस दिन तुम्हारा काट के जाएगी ना तुम्हारी वाली सबसे अलग तरीके से काट के जाएगी। अगर वो अपनी पे आ जाए ना तुम्हारी अम्मा निकलेगी। तो इन सब फालतू चीज़ें मत विदा करो कि नहीं यार मेरी वाली सबसे अलग है, मेरा वाला सबसे अलग है। तो अभी अपना गोल अचीव करो। गोल अचीव करने के बाद अगर तुम जिससे प्यार करोगे घर वाले उससे तुम्हारी शादी करा देंगे। घर वाले ये नहीं कहते कि तुम अपना पार्टनर नहीं खोजो या फिर प्यार मोहब्बत ना करो। घर वाले सिर्फ तुम्हें एक कामयाब इंसान देखना चाहते हैं, सिर्फ इतनी उनकी बात है। बाकी सिर्फ सेकेंडरी फैक्टर होते हैं उनके लिए। तो वो कहते हैं कि अगर तुमने अचीव कर लिया अच्छी चीज़ से तो फिर उनको कोई दिक्कत नहीं है। आंख बंद करके किसी पर भी ट्रस्ट मत करना सिर्फ माँ बाप के अलावा, क्योंकि दो ही लोग इस दुनिया में हैं जो आपका कभी बुरा नहीं दे सकते, वो है माँ बाप। कुछ बच्चों के दिमाग में थॉट आ रहा होगा कि यार जिसके लिए हमने वीडियो पे क्लिक किया है ना, वो बात तो नहीं बताई कि एग्ज़ाम कब होने वाला, बाकी सब फालतू बातें बता दी हैं। देखो मैं इसलिए आपके साथ इतना डिस्कशन करता हूं ताकि आप अपना गोल अचीव कर पाएँ, आप अपने सपने पूरे कर पाएँ, आप अपने माँ बाप के सपने पूरे कर पाएँ। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि यूट्यूब पे मेरा एक ऐसा चैनल है एजुकेशन में जिस पे मोनेटाइजेशन नहीं है, सारा क्राइटेरिया फिर भी मोनेटाइजेशन नहीं किया है, ताकि किसी को ये ना लगे कि मैं सारा काम पैसों के लिए कर रहा हूँ। आपको एक अच्छी गाइडेंस मिल सके, आप अपना गोल अचीव कर पाएँ। मैं किसी को भी गाइड करता हूँ, कुछ भी हेल्प करता हूँ तो ये सोच समझ के करता हूँ कि वो मेरा छोटा भाई और छोटी बहन है। मेरा सिर्फ इतना पर्पज़ रहता है कि आपको एक सही गाइडेंस मिले, आपके साथ कोई चीट ना हो जाए। जो मैंने झेला है ना वो आप ना झेलें, बस इतनी ये सब फालतू बातें करता हूँ। आपके कुछ मिनट गए होंगे लेकिन यकीन मानो आपको लाइफ में बहुत कुछ मिलेगा। अब पॉइंट पे आते हैं जिसके लिए आपने वीडियो पे क्लिक किया है, वो है कि रिलीज ऑफ नोटिफिकेशन। जो सेशन वन होगा वो होगा फर्स्ट मार्च से आपका रजिस्ट्रेशन, जो नोटिफिकेशन और रिलीज़ होगा। सेकंड के लिए भी इसी डेट से ही रिलीज़ हो जाएगा। अब बात करते हैं रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वो पहले वाले के लिए एक मार्च से स्टार्ट हो जाएगा और दूसरे के लिए भी एक अप्रैल, एक अप्रैल से स्टार्ट होगा, एक अप्रैल से। जो एंड ऑफ रजिस्ट्रेशन हो जाएगा पहले वाले के लिए पाँच अप्रैल को एंड हो जाएगा और इसका हो जाएगा तीन मई को। लास्ट डेट होगी फीस पेमेंट की वो भी पाँच अप्रैल होगी और सेकंड सीजन के लिए वो थर्ड मई होगी। जो तुम्हारा एडमिट कार्ड होगा वो जून में आ जाएगा, इसके लिए जुलाई में आएगा। जो आपका एग्ज़ाम होगा वो फर्स्ट सेशन होगा वो होगा जून में, जो सेकंड सेशन होगा वो होगा जुलाई में। लेकिन कुछ बच्चे कह रहे हो कि मैंने तो और कुछ भी सुन रखा है, अभी तुम्हें एक लेटेस्ट न्यूज़ नहीं पता होगा कि तुम्हारा jee Mains है ना और नीट है, वो सीयूटी में मर्ज होने वाला है और मुझे 99% लग रहा है कि मर्ज कर दिया जाएगा। तो सीयूटी से रिलेटेड अपने आप को अपडेट रखें या फिर जो भी कोई चेंजेस होंगे, जो भी जैसी भी डेट पता चलेगी तो मैं आपकी हेल्प कर दूंगा।
एक इन्फॉर्मेशन और ऐड कर लो कि ये डेट टेंटेटिव है, मतलब मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि इसी डेट को एग्ज़ाम होंगे। अगर कोई भी चेंजेस आएंगे तो आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा।
अगर किसी को लगता है कि मैंने तुम्हारा टाइम वेस्ट किया है या फिर मुझसे कुछ गलती हो गई तो उसके लिए माफ़ कर देना, बताना कि क्या बात आपको बुरी लगी है, तो हम कोशिश करेंगे कि वो नेक्स्ट टाइम से आपके साथ ऐसा ना हो।